चीन को एक और जटका योगी सरकार ने खारिच किया कानपूर आगरा मेट्रो प्रॉजेक्ट का टेंडर UBMRC ने अपना टेंडर Bombardier Transport India Private Limited को दे दिया है हालांकि इसके लिए चीन की कमपनी CRRC नेंजिंग पुजहें लेमिटेड ने भी टेंडर दिया था लेकिन तक्नीकी खामिया पाये जाने की कारण चीनी कमपनी को आयोगे घोशित कर दिया गया बता दें Bombardier Transport India Private Limited एक भारतिय कॉंसोर्शियस कमपनी है Ventilators की सरकारी खरीद ना होने से निर्माता परिशान निर्माताओने की बैन हटाने की मांग Ventilators निर्माता परिशान है एक महीने से भी जादा समय से Ventilators की सरकारी खरीद बंध है निर्माताओं का कहना है कि मांग ना होना और Ventilators Stocks की भरमार होना उद्योग को भारी चोट पहुचा सकता है ऐसे में Association of Indian Medical Device Industry ने Ventilators के निर्यात में पाबंदी हटाने की मांग की है Association ने अपने पत्र में कहा है कि केंद्र और राज्य की ओर से ओर्डर नहीं मिल रहे है मेर माताओं के पास अन्बिका स्टॉक पड़ा है मांग ना होने की वज़ह से किंतिक गिर रही है इसलिए उन्हें Ventilators के निर्यात की इचाज़त दी जानी चाहिए बता दें कि भारे सरकार ने 18 मार्च को ही COVID महामारी के ज़्यादा पैलने के डर से Ventilators के निर्यात पर प्रतिबंद लगा दिया था जो अब भी लागू है हीरो साइकल्स ने चीन को दिया 900 करोड रुपे का जटका MD पंकज मुझाल ने किया एलान अब देश की कॉर्परेट सेक्टेट ने भी बॉयकार्ट चाइना का बिगुल बचा दिया है हीरो साइकल्स ने चीन को बड़ा जटका देते हुए 900 करोड रुपे के व्यपारिक स्वादे को रद कर दिया है कंपनी के चेर्मैन और मैनेजिंग डिरेक्टर पंकज मुझाल ने शुक्रवार को इसकी घोशना की मुझाल ने कहा कि उन्होंने चीनी कंपनियों के साथ व्यपार खत्म कर दिया है और नए बाजार की तालाज कर रहे हैं चीन के विकल्प के रूट में मुझाल जिन देशों पर विचार कर रहे हैं उनमें जर्मनी सबसे आगे है उन्हेंने कहा कि हिरो साइकल जॉर्मनी में प्लांट लगाने की तैयारी में है जहां से वो यूरोपिय बाजार की मांग पूरी करेंगे करोना महामारी की वज़ से सरकार ने इंकम टेक्स रिटर्न फाइलिंग के लिए और अधिक महालत दे दी है वितवर्ष 2019-2020 के लिए ITR फाइलिंग के लिए समय सीमा 30 नवंबर 2020 तक बढ़ा दी गई है इंकम टेक्स डिपार्टमेंट ने शनिवार को एक बयान जारी कर कहा कि मौजूदा समय को समझते हुए और ध्यान में रखते हुए हमने एक बार फिर डेडलाइन को बढ़ा दिया है उमीद है कि इससे टेक्स पिर्स को बेहतर प्लानिंग में मदद मिलेगी सरकार देश में अलगलग तरह के विश्वस्तर ये एप विक्सित करने के लिए उद्योमियों को प्रोटसाहित करेगी इसके लिए उसने एक प्रोग्राम भी शुरू किया है जिसका नाम है आत्म निर्भर भारत एप इनोवेशन चैलेंज इसके तहट एक मजबूत एकोसिस्टम तयार किया जाएगा साथी भारते प्रद्योगी की खेत्र में उद्योमियों और स्टार्टप्स को एप विक्सित करने के साथ उसके प्रचार प्रसार को बढ़ावा देने में भी बदद की जाएगी वहीं प्रियाम ने ट्वीट कर स्टार्टप्स और टेक्नोलजी समुदाय से आत्मनिर्वर भारत एप इनोवेशन चैलेंज में हिस्सा लेने की अपील की है बता दें कि चीनी चीन आप्स पर बैन लगाने के बाद मोधी सरकार में इस दिशा में भी आत्मनिर्वर बनने के लिए कदम बढ़ा दी है